मैं 10 करोड का इना भोसित करता हूँ जो बिहार के सिक्षा मंत्री चंदर सेखर की जीवा काटेगा S.R.K को जलाने की धमकी देने के बाद बिहार के मंत्री की जीव काटने का बयान क्यों भढ़के अचारिय परमहंस अयोध्य के संत जगत गुरु परमहंस अचारी अपने विवादत बयानों की वजह से अकसर सुर्खियों में रहते हैं जिन्नों ने कुछ दिनों पहले पठान एक्टर शारुखान को जिन्दा जलाने की धमकी दी थी अब वो बिहार की शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर की जीव काटकर लाने वाले को 10 करोड रुपे देने का वादा किया है जिन्नों ने रामचरित मानस को लेकर हाल ही में टिपणी की थी परमहनसचारे ने मंत्री को बर्खास करने और अपने बयान पर माफी मागने की बात भी कही है बताते कि शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने नालंदा ओपन विश्विद्याले के दिक्षान समहरों में भाग लेने के दरान अपने बयान में कहा कि मनुस्वरती, रामचरित्मानस और RSS के पूर प्रमुक MS गोल वरकर के Bunch of Thoughts समाज में नफरत फैलाने का काम करते हैं उन्होंने तीनों किताबों पर नफरत फैलाने की बात कही RJD नेता ने रामचरित्मानस को लेकर कहा कि ये किताब निचली जातियों के लोगों को शिक्षा से वन्चित करने की बात करती है उन्होंने कहा भीम राव अंबेटकर ने भी दावा किया था कि तीनों पुस्तके समाज में नफरत फैलाती है परमचरित्मानस की चितावनी पर जन्ता ने सोशल मीडिया पर प्रतिक्रिया दी है एक ट्वीटर यूजर ने रेखा एक साधू संथ पास किसी को मारने काटने और जुबान काटने के लिए 10 करोड दे कौन रहा है और इतना पैसा साधू के पास कैसे एक करनी चुटर यूजर ने लिखा अगर सब कुछ इन्हें ही करना है तो फ्रिशासन और सरकार किसलिए है इसके पहले भी एक बार ये जल समाधी का एलान कर चुके है पहले जांच करवाई जाए इनके पास 10 करोड कहां से आए अश्विनी कुमार नाम के चुटर यूजर ने कहा अपराद करनी के लिए प्रेडित कर रहे ऐसे अपराधी पर कड़ी से कड़ी कानोनी कारिवाई करनी चाहिए रजन सिंग नाम के यूजर ने लिखा सोचनी वाली बात इस बाबा पर 10 करोड कहां से आए ये धर्म नहीं धंदा बना के रखा है ऐसा है बाबाओं ने गौरतलब है किस से पहले अयुध्या संत ने शारुक खान की फिल्म पठान को ले कर कहा था कि आज हमने शारुक खान का पोस्टर जलाया है मैं खोच रहा हूँ अगर वो कहीं मिल गया फिल्म जिहादी शारुक खान तो उसको मैं जिन्दा जला दूँगा अगर किसी में जलाने का साहस हो और किसी ने ऐसा किया तो उसका मुकदमा मैं स्वयम लडूँगा गुरू परमहन सचारी वही गुरू है जिन्नों ने धंकी दी थी कि अगर 2 अक्टूबर 2021 तक भारत को हिंदू राश्र घुशित ना किया गया तो वो जल समाधी ले लेंगे परमहन सचारी किस बयान को आप कैसे देखते हैं कॉमेंट बॉक्स मपती राय जरूर दे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें बैल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर वारल खबर हम आप तक पहुंचाते रहें